आने वाली एक तारीख को यानी कि एक जून को टीयरिंग flipkart की चेंज होने वाली है। सो, आज की वीडियो में बात करूंगा तीन ऐसे मिसकंसेप्शन जो लोगों को टीयरिंग से रिलेटेड होते हैं। नंबर वन, सबको लगता है कि टीयरिंग बढ़ते ही उनकी सेल बढ़ जाएगी, तो भाई ये बिल्कुल गलत है। टीयरिंग बढ़ने से कभी भी सेल नहीं बढ़ती, विजिबिलिटी flipkart बढ़ाता है और अगर आपके प्रोडक्ट में दम होगा तो वो ज्यादा विजिबिलिटी से ज्यादा ऑर्डर्स लेके जरूर आएगा। हाँ, विजिबिलिटी नहीं बढ़ती लेकिन कुछ बेनिफिट्स हैं वो आपको जरूर मिलते हैं, जैसे कि आपका पेमेंट साइकिल छोटा हो जाता है, प्लस आपको शिपिंग चार्जेस में डिस्काउंट मिल जाते हैं। दूसरा मिसकंसेप्शन होता है कि सिर्फ सेल बढ़ाने से मेरी टीयरिंग बढ़ जाएगी। नो, सिर्फ सेल से नहीं, आपको अपनी सर्विस भी अच्छी करनी पड़ेगी और कस्टमर का एक्सपीरियंस भी आपके प्रोडक्ट्स के लिए सही होना पड़ेगा, तभी आपका टीयरिंग जो रहेगा वो अपग्रेड हो पाएगा। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट कि एक बार टीयर मेरा ऊपर चला गया तो वो नीचे नहीं आ सकता, ऐसा नहीं होता है। टीयरिंग जो भी आपको मिलता है, चाहे प्लेटिनम मिला, डायमंड मिला, गोल्ड मिला है, आपका वो कभी भी डाउन हो सकता है। तीन महीने तक ही वो रहेगा। तीन महीने में अगर आपने परफॉर्मेंस मेंटेन नहीं किया तो नेक्स्ट मंथ में फिर से आप डाउन टीयर हो जाओगे। अभी आप किस टीयर में हैं आप मुझे जल्दी से कमेंट करके बता दो, और अगर कोई भी इसमें आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं उसका जवाब आपको जरूर।